Hello everyone, सभी का स्वागत है हमारे चैनल एडी जी के मंत्र पर। तो आज हम लोग करेंगे क्या, ये पार्ट थ्री है, ठीक है। ये हंड्रेड जो अगस्त मंथ का जो Current Affairs, ठीक है, वो करने वाले हैं, एकदम monthly current affairs, पूरा अगस्त मंथ का, फुल अगस्त मंथ का जो Current Affairs है, जो टॉप हंड्रेड current affairs है वही करने वाले, ठीक है। ये सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या हंड्रेड क्वेश्चन लिए गए। ये पार्ट थ्री है, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन क्या होगा आज के सेशन का? तो आज का पहला क्वेश्चन होगा Who has won the Pulitzer Prize 2022? तो ये Pulitzer Prize 2022 journalism में दिया जाता है। इस बार किसको मिला है? तो ये मिला है फाहिमा अजीम को, ठीक है। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? बिलोंग करते हैं बांग्लादेश है, ठीक है, ठीक है, कहाँ से होगा? बांग्लादेश होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कि who has won the UEFA men's player of the year award 2022, किसको मिला है ये? ये मिला है करीम बेंजेमा को, ठीक है। एंड अगर पूछेगा वोमेन्स विभाग में किनको मिला है, तो ये मिला है एलेक्सिया पुटेलास को, ठीक है। तो मेंस में Karim Benzema and Alexia Putellas women's section में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Indian Air Force IAF has been participated in the multinational exercise, नाम क्या है, Pitch Black 2022, in which country from 19th August to 8 September 2022। Very important question ये, ठीक है। तो ये ऑस्ट्रेलिया में किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर क्या होगा? Who has won the gold medal in the Commonwealth Games 2020, जो हुआ है क्या, फेंसिंग चैंपियनशिप 2022, जिसमें सीनियर में वोमेन्स जो सेवरेज जो इंडिविजुअल कैटेगरी में किसको मिला है? तो ये मिला है भवानी देवी को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फाइव है, Who has been appointed as a new ambassador of India to Thailand? तो किसको बनाया गया? तो ये बनाया गया नागेश सिंह को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या होगा? The first bilateral exercise Udar Shakti was conducted between the Air Force of India and which country on 12th of August 2022? तो किसके साथ किया गया? तो ये होगा मलेशिया, ठीक है, Indian and Malaysian air force के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Who has been elected as a deputy president of the FIDE? FIDE का फुल क्या है? इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है ये। तो किसको बनाया गया? तो ये बनाया गया विश्वनाथन आनंद को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number eight, the bilateral army exercise Winbax 2022 was conducted between Vietnam and which country on 1st of August 2022 in Chandi Mandir, जो हरियाणा में, ठीक है। तो कौन होगा? तो देख के समझ में आ सकता है, तो वियतनाम होगा, तो उसके बाद क्या हो सकता है? I for India, okay.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 9 नंबर क्या होगा? Reliance Industries will be plan to build India's first and the world one of the largest carbon fibre plants in which state? कौन से जगह पे बिल्ड करने वाला? तो ये होगा गुजरात में। गुजरात के कहाँ पे पूछेगा तो स्पेशलाइज कहाँ पे होगा? हजीरा होगा, ठीक है, ठीक है, तो हजीरा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number 10। Question number 10 बोल रहा है the international youth day is celebrated और ऑब्जर्व्ड ऑन which day? कौन से डे में ऑब्जर्व किया जाता है? ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। अगर पूछेगा इस बार का थीम क्या है 2022 का, तो थीम है intergenerational solidarity creating a world for all ages, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 क्या होगा? Who has been appointed as a brand ambassador of Uttarakhand state? तो ये कौन होगा? ऋषभ पंत होगा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 क्या होगा? The Maritime Partnership Exercise MPX was conducted between India and which country in North Atlantic Ocean? तो कौन होगा ये? तो ये कौन होगा? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा फ्रांस, ओके, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 क्या होगा? Indian Railways have been set up, क्या सेटअप किया? मेघदूत जो machines at the which railway station? कौन से रेलवे स्टेशन में? तो ये होगा मुंबई रेलवे स्टेशन में, ठीक है। तो मोटो ऑफ मेघदूत मशीन क्या होगा? To convert water vapour in the air into the potable water, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 14 क्या होगा? Who has been become the 75th chess grand master of India? तो कौन होगा? ये होगा प्रणव वेंकटेश होगा, ठीक है, 75th जो बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as the 49 chief justice of India? तो कौन बने हैं? तो बने हैं उदय उमेश ललित, ठीक है, यू यू ललित बने। एंड कितने दिन के लिए बनाया गया? 74 डेज के लिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाएगा ये कितने दिन के लिए उनको बनाया गया है। 16 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन क्या है? Who has won the Hungarian F1 Grand Prix 2020? तो किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने, ओके। कहाँ से बिलोंग करते हैं? नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर क्या होगा? Who has become India's first Indian to win the gold medal in the men's triple jump event in the Birmingham Commonwealth Games 2022? तो कौन जीता ये? ये होगा एल्डोस पॉल। कौन से जगह से बिलोंग करते हैं, कौन से स्टेट? ये होगा केरला से बिलोंग करते हैं, ठीक है, कहाँ पर होगा? केरला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as the MD CEO of Unity Small Finance Bank? तो ये कौन होगा? इंदरजीत कमोत्रा होगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 क्या होगा? Neeraj Chopra has been gifted his historic Tokyo Olympics gold medal winning javelin, ठीक है, to the Olympic museum of which place? कौन से जगह के दिया है ये? तो ये होगा लुसेन स्विट्जरलैंड को दिया गया है, ठीक है, गिफ्ट किया है नीरज चोपड़ा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर क्या होगा? Which state government has been launch CM Udyam Khiladi Unnayan Yojana 2022 on the occasion of national sports day? कब मनाया जाता है नेशनल स्पोर्ट्स डे? 29 ऑफ अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। तो कौन सा स्टेट होगा? तो ये होगा Uttarakhand state, okay, very important है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 21 number, who has won the men's single BWF World Championship 2022? ये किसको मिला है? तो ये मिला है मेंस विभाग में विक्टर एक्सेलसन को मिला है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number 22, who has won the women single BWF World Championship 2022 title किसको मिला है? तो ये मिला है केन यामागुची को, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर क्या होगा? Which country has won the 13th edition of UEFA Women's Euro 2022 Football Championship in London? तो किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? इंग्लैंड ने जीता है जर्मन को हरा के, ठीक है। चलिए 24 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as a president of Indian Olympic Association? तो किसको बनाया गया? तो ये बनाया गया आदिल सुमारीवाला को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, एग्जाम पॉइंट एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 25 नंबर क्या होगा? PV Sindhu has won which medal in the women single badminton final in the कहाँ पे? Birmingham Commonwealth Games 2022 on 8 of August 2022। तो ये जीता है गोल्ड मेडल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 क्या होगा? On the occasion of world biofuel day, तो कब बायोफ्यूल डे? ये टेंथ ऑफ अगस्त को होता है, ठीक है। PM Modi dedicated the second generation और 2G ethanol plant in Panipat of which state on tenth of August 2022? तो कौन सा होगा? तो पानीपत कहाँ पे? ये हरियाणा स्टेट में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जरूर जाएगा कोई ना कोई एग्जाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 27 नंबर क्या होगा? Bhavina Patel has won the which medal in the para bat table tennis women single in the Birmingham Commonwealth Games 2022? तो ये क्या होगा? तो ये जीता है गोल्ड मेडल, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर क्या होगा? Who has become India's first women first women director general of the Council of Scientific Industrial Research, ठीक है, तो कौन होगा? सीएसआईआर के फर्स्ट वोमेन डायरेक्टर जनरल कौन होगा? तो ये होगा नालाथम्बी कालाई सेल्वी, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number 29, Rajiv Gandhi rural Olympic Games have been started in Which state of India from 29th of August with more than 11,000 panchayat? तो कहाँ पे होगा? तो ये होगा राजस्थान में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as a head of the mission of and chief military observer of the UNMOGIP, ठीक है, तो कौन होगा? तो ये होगा गुलेर्मो पाब्लो रायोस, ठीक है। तो इसका पूरा नाम क्या होगा? UNMOGIP का फुल फॉर्म क्या होगा? तो ये होगा United Nation Military Observer Group in India and Pakistan, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर क्या होगा? PM Modi has been chair the seventh governing council meeting of NITI Aayog in which city of on seventh of August 2022। तो कहाँ से होगा? तो कौन सी जगह होगा? तो ये होगा न्यू दिल्ली में, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या डिस्कस हुआ है? The discuss on the three important points. क्या क्या पॉइंट्स होगा? एक पॉइंट से क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, सेकेंड पॉइंट होगा implementation of the national education policy and third one होगा अर्बन गवर्नेंस, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर क्या होगा? Which country has won the S A F two U under twenty, ठीक है, S A F F under twenty जो फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 का हुआ है तो उसमें कौन जीता है? तो ये जीता है इंडिया ने, ठीक है, इंडिया ने जीता है एंड सेकेंड कंसेक्यूटिव टाइम जीता है, ठीक है, एक साथ, ठीक है, two consecutive time, two times, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 33 नंबर क्या होगा? India has won first ever gold medal in which sports event in the Commonwealth Games 2022 on second of August, ठीक है। तो क्या होगा? तो ये होगा लॉन बॉल्स, ठीक है, फर्स्ट एवर मिला है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 34 नंबर क्या होगा? Who has won the gold medal in the women's 50 KG जो लाइट फ्लाई वे जो बॉक्सिंग है, ठीक है, इसमें कौन जीता है? तो ये जीता है निखत जरीन ने, ठीक है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 35 नंबर क्या होगा? Which space agency has been launch a 3D virtual space जो टेक पार्क, नाम क्या है? स्पार्क, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये कौन सा होगा? तो ये होगा इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन 36 नंबर क्या होगा? Which Indian writer has been received the France highest civilian honour? तो किसको मिला ये? ऑन 11th of August 2022 ये मिला है शशि थरूर, डॉक्टर शशि थरूर जी को मिला है, ठीक है, बहुत ही फेमस राइटर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? The 32nd Elephant Reserve of India has been established at the Agasthyamalai in which state? तो अगस्त्यमलाई कहाँ पे? तो ये होगा तमिलनाडु में, ठीक है।
तमिलनाडु में 5 ऑलरेडी है, ठीक है, कितना है? 5 इन तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 38 नंबर होगा, who has been appointed as a new high commissioner of India to Bangladesh. तो कौन हुआ है न्यू जो अपॉइंटेड हुआ है? तो ये वो होगा प्रणय कुमार वर्मा, ठीक है। चलिए 39 क्या होगा? अंशु मलिक, ठीक है, Anshu Malik has Anshu Malik has won the which medal in the women's 57 kg wrestling category in the Commonwealth Games 2022। तो कौन होगा, कितना, कौन सा मेडल मिला है? तो ये मिला है सिल्वर मेडल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 40 नंबर क्या होगा? तो 40 नंबर बोल रहा है कि Vinesh Phogat has won which medal, कौन सा मेडल जीता है विनेश फोगाट ने 53 केजी जो फ्री स्टाइल रेसलिंग में, ठीक है। तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में जीता है ये गोल्ड मेडल, ठीक है। कौन सा मेडल होगा? गोल्ड मेडल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर क्या होगा? The fourth joint military exercise Al Najah 4 was conducted between India and which country in Rajasthan, ठीक है, जो 1 से थर्टीन ऑफ अगस्त तक हुआ है। तो कौन होगा? तो ये होगा Oman. Very important exam point of view से ssc के लिए, ठीक है, ssc में जरूर पूछा गया क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 42 नंबर क्या होगा? Fidel Ramos the former president, जो ट्वेल्थ प्रेसिडेंट थे of which country has been passed away recently, तो ये फिलीपीन के ट्वेल्थ प्रेसिडेंट थे, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 43 नंबर होगा, who has been elected as the 14th vice president of India in 2022। तो सबको पता होगा, तो ये होगा जगदीप धनखड़, किसके जगह पे आए? एम वेंकैया नायडू के जगह पे आए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 44 नंबर क्या होगा? Which state government has inaugurated the 22nd Bharat Rang Utsav, जो 5 डे थिएटर फेस्टिवल है, तो कहाँ पे हुआ है? तो ये होगा महाराष्ट्र स्टेट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 45 नंबर क्या होगा? Women's tennis legend Serena Williams has been announced retirement, ठीक है, बिलोंग टू विच कंट्री, कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं? अमेरिका से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो यूएस ओपन के बाद रिटायरमेंट का घोषित कर दिया गया। एंड इस उन्होंने क्या जीता है? 23 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है एंड रिटायर आफ्टर यूएस जो टेनिस टूर्नामेंट होने हो रहा है, ठीक है, उसके बाद। नेक्स्ट क्या होगा? 46 नंबर क्या होगा? Who took oath as a Bihar CM और chief minister for the 8th time, तो कौन होगा? नीतीश कुमार होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 47 नंबर क्वेश्चन क्या है? Who has won the Miss India USA 2022, तो क्या कौन जीता ये? तो ये जीता है आर्या वलवेकर ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 48 नंबर क्या होगा? Who has become the first South Asian to win the prestigious Lisbon Triennial Millennium Lifetime Achievement Award, तो ये कौन जीता है? तो ये जीता है मरीना, सॉरी मरीना तबस्सुम ने जीता है, ठीक है। किसने जीता है? मरीना तबासुम, जो बांग्लादेशी आर्किटेक्चर है, ठीक है। क्या है? बांग्लादेशी, बांग्लादेश के आर्किटेक्चर, ठीक है, बांग्लादेशी आर्किटेक्चर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 49 नंबर क्वेश्चन क्या होगा? Who has won the AIFF men's footballer of the year 2020, तो ये मिला है सुनील छेत्री को, ठीक है। तो अगर पूछेगा ये फीमेल विभाग में और वोमेन विभाग में कौन जीता, तो ये होगा मनीषा कल्याण जो जीता है, ठीक है। एंड तो कौन होगा? मनीषा कल्याण होगा। नेक्स्ट AIFF का फुल फॉर्म क्या होगा? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन होगा। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ इसका? ये 1937 को हुआ। हेडक्वार्टर कहाँ पे? दिल्ली में, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 50 नंबर क्वेश्चन क्या होगा? 50 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है who has been appointed as a chief financial officer CFO of the Power Grid Corporation of India, तो ये होगा प्रमोद कुमार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 नंबर क्या होगा? Who was or were India's flag bearer for the closing ceremony, तो कौन हुआ? ये निखत जरीन एंड शरद कमल, ये दोनों होगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 क्या होगा? The 65th Commonwealth Parliamentary Conference was started in which country, ठीक है, जो 20 टू 22 अगस्त तक हुआ था, ठीक है। तो कहाँ पे होगा? तो ये कौन सा कंट्री होगा? तो ये होगा कनाडा, ठीक है। कनाडा के कहाँ पे होगा? तो ये होगा हैलीफैक्स में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 53 नंबर क्या होगा? Chandigarh airport has been named after which freedom fighter by the Punjab and Haryana government, तो कौन होगा? तो ये होगा भगत सिंह के नाम पे हुआ है, ठीक है। एंड चेंज नाम क्या हुआ है? Shaheed Azam Sardar Bhagat Singh international airport. Next question 54 number क्या होगा? Which Indian state has become the first to use the blockchain technology for the seed distribution, तो कौन सा होगा? तो ये होगा झारखंड स्टेट। कौन सा स्टेट होगा? झारखंड स्टेट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Who has been appointed as a secretary to the president Draupadi Murmu, तो कौन हुआ है? तो ये हुआ है राजेश वर्मा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 क्या होगा? Make India number one campaign and has been जो लॉन्च किया गया कौन से चीफ मिनिस्टर के द्वारा? तो ये लॉन्च किया गया है दिल्ली के चीफ मिनिस्टर जो अरविंद केजरीवाल के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 57 नंबर क्या होगा? The fourth edition of India Philippines strategic dialogue on defence and security cooperation and Asian related matters was submit और was held in which place, कौन से जगह पे हुआ है? तो ये हुआ है मनीला में। तो मनीला कहाँ पे? ये फिलीपींस में होगा, ठीक है। कहाँ पे होगा? फिलीपींस में होगा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 58 नंबर क्या होगा? Which state government has launched the two women's welfare scheme, नाम क्या है? Amma Yojana and Vatsalya Yojana on the Independence Day जो 15 अगस्त 2022 में, तो कौन सा होगा?
तो ये सिक्किम गवर्नमेंट के द्वारा हुआ है। ओके, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 59 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as a Central Vigilance Commissioner of India, जो परमानेंटली बन गए, तो कौन होगा? सुरेश एन पटेल, जो एक्टिंग कर रहे थे अभी परमानेंट बन गए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 60 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as a CMD, मतलब क्या होगा? Chairman and managing director of Oil India Limited, तो कौन होगा? ये रंजीत रथ होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number 61, the Indian former Olympic player Samar Badru Banerjee was belong to which sports has been passed away recently. तो कहाँ से, कौन से खेल से बिलोंग करते थे? फुटबॉल से बिलोंग करते थे एंड जो रिप्रेजेंट किया था as a captain of India in 1956 Melbourne Olympics and India ने उस बार रैंक किया था फोर्थ। ओके, चलिए 62 नंबर क्वेश्चन क्या होगा? The scientist of which country have been created world first synthetic embryo without sperm. तो ये किसने किया है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये इजराइल ने किया है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 63 number, Nirmala Mishra has been passed away recently was belong to which professional field. तो ये सिंगर थे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 64 नंबर क्या होगा? India's own the won how many medals in the 22 Birmingham Commonwealth Games 2022 secure fourth rank, ठीक है, तो कितना मेडल जीता इंडिया ने? 61 मेडल्स जीता है इंडिया ने। इसमें जो 22 गोल्ड थे, ठीक है, 16 जो सिल्वर मिले एंड 23 क्या मिले? ब्रोंज मिले। Okay, total 61। Next question क्या होगा? Who has won the gold medal in the men 73 kg weightlifting category, ठीक है, तो किसने जीता है? तो ये जीता है अचिंत्य शिवली ने, ठीक है। कौन से जगह से बिलोंग करते हैं? वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 66 नंबर क्या होगा? Which state government has been declared the Dahi Handi as the official sports in the state. तो कौन से स्टेट गवर्नमेंट होगा? तो ये होगा महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 67 नंबर क्या होगा? Which state has become the first Har Ghar Jal certified state in India. तो ये होगा गोवा। ओके, अगर पूछा जाएगा फर्स्ट जो यूनियन टेरिटरी कौन होगा, तो ये होगा दादरा नगर हवेली एंड दमन दीव, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 68 नंबर क्या होगा? Highways and road transport minister Nitin Gadkari has been unveiled India's first electric double decker bus, नाम जो क्या है? Switch F 2022 in which city. कौन से सिटी में होगा? तो ये होगा मुंबई सिटी में, ठीक है।
तो इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 69 नंबर क्या होगा? Who has been elected as a president of Kenya? तो कौन इलेक्ट हुए? तो ये होगा विलियम रूटो जो इलेक्ट हुए। Capital of Kenya Nairobi and currency क्या होगा? केनियन शिलिंग जो करेंसी होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 70 नंबर क्या होगा? The Union Cabinet Secretary Rajiv Gauba has been approved by the government for how many years extension in the service? तो कितने? तो ये होगा एक साल का एक्सटेंशन मिला है उनको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 71 नंबर क्या होगा? Who has become the first Indian athlete to win two medal, silver and bronze in the World Under 20 Athletics Championship 2022? ये होगा रूपाल चौधरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 72 नंबर क्या होगा? India's first indigenously built which aircraft carrier was commissioned into the Indian Navy on 2nd of September 2022 in Kerala? Very very important question है ये एंड लिख के रख सकते, एग्जाम में पूछेगा जरूरी है क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या होगा? I N S Vikrant होगा, ठीक है। I N S Vikrant को किसने प्रिपेयर किया है? ये कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने प्रिपेयर किया है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम में पूछा जाएगा वो। नेक्स्ट क्वेश्चन 73 नंबर क्या होगा? 73 नंबर बोल रहा है कि the service tenure of the drug controller general of India, ठीक है, तो ये कौन होगा? V G Somani has been extended to how many months? तो कितने मंथ्स का तो एक्सटेंशन मिला है उनको? ये होगा 3 मंथ्स का, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 74 नंबर क्या होगा? Indian Oil Corporation IOC will be planted invest of 2 lakh crore to achieve the net zero operational carbon emission by which year? किस कौन सी ईयर में? इट 2046 में, ठीक है। एंड इंडिया ने टारगेट क्या किया है? इंडिया ने टारगेट किया है 2070 तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 75 नंबर क्या होगा? Which state has implemented the expansion of the panchayat rights in the scheduled areas? तो कौन सा होगा? तो ये होगा छत्तीसगढ़, ठीक है। कौन सा स्टेट होगा? छत्तीसगढ़ स्टेट होगा ये, ठीक है। चलिए 76 नंबर क्या होगा? Which country has ranked first in the 22nd Birmingham Commonwealth Games 2022 with 178 medal? तो किसने जीता है? ये जीता है कौन? ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Which country has won the rank second? ठीक है, तो कौन से कंट्री ने सेकंड रैंक किया है एंड 176 मेडल के साथ, ठीक है, तो ये होगा इंग्लैंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 78, Which country has ranked third in the Commonwealth Games 2022 with 92 medals? ठीक है, तो ये कौन सा होगा? थर्ड रैंक किया है कनाडा ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 79 नंबर क्या होगा? Anangtal Lake has been declared as the monument of national importance is situated in which state or union territory of India? कहाँ पे situated है ये? तो ये होगा यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली में है, ठीक है। दिल्ली के कहाँ पे होगा? साउथ दिल्ली।
स्पेसिफाइड पूछेगा तो ये होगा, ठीक है। तो आप लोग दिल्ली जरूर याद रखना, यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, 80 नंबर होगा, DRDO successfully test fire the Pinaka extended जो रेंज रॉकेट है जो पोखरण फायरिंग रेंज से जो उनको लॉन्च किया गया, ठीक है, टेस्ट फायर किया गया, तो कौन से स्टेट में, तो ये होगा राजस्थान स्टेट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, 81 number, which state assembly has been pass the freedom religion freedom of religion bill 2022 forbidding mass conversion and enhancing maximum punishment to the 10 years. तो कौन सा होगा, कौन सा स्टेट का होगा ये स्टेट स्टेट असेंबली कौन सा होगा, ये होगा हिमाचल प्रदेश स्टेट असेंबली, ठीक है, मतलब हिमाचल प्रदेश विधानसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन 82 नंबर क्या होगा, who has been appointed as a chief new chief secretary of the Himachal Pradesh, तो कौन होगा, तो ये होगा आर डी धीमान, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 83 नंबर क्या होगा, India first 3D printed post office will be come up in which city, तो ये बैंगलोर में होने वाला है, ठीक है। चलिए बैंगलोर का स्टेट कौन होगा, तो ये होगा कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन 84 नंबर क्या होगा, who has been appointed as the India's executive director of the IMF और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, तो कौन होगा, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यन, ठीक है, जो हुआ है। नेक्स्ट क्या होगा, 85 number, which country has broken its own record for world lowest fertility rate, तो कौन सा होगा, तो ये होगा South Korea, okay. Next question क्या होगा, 86 नंबर क्या होगा, Uttar Pradesh state government has been decided to develop which district as a perfume tourism destination, तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट होगा, तो ये होगा कन्नौज डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, जो उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट होगा 87 number, the fourth edition of the India Clean Air Summit 2022 was organized in which city on 23rd of August 2022, तो कहाँ पे होगा, तो ये होगा बेंगलुरु में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, 88 नंबर क्या होगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, मतलब क्या है, HAL has sign an MOU for opening their first international marketing and sales office in which country, कौन से कंट्री में, तो ये किया है मलेशिया में, ठीक है, ठीक है, मलेशिया के कहाँ पे, कुआलालंपुर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 89 नंबर क्या होगा, who has won the Miss Diva Universe 2022, तो कौन जीता ये, तो ये जीता है दिविता राय ने, ठीक है, कौन जीता है, दिविता राय ने जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं, कर्नाटका से बिलोंग करते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, 90 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as a new chairman of the Defense Research and Development Organization DRDO? Very very important है ये, ठीक है। तो कौन होगा? तो ये होगा समीर वी कामात, ठीक है, जो न्यूली अपॉइंट हुए। एंड लास्ट चेयरमैन कौन थे? जी सतीश रेड्डी थे, ठीक है। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ है डीआरडीओ का? 1958 में। एंड हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 91 नंबर क्या होगा? NITI Aayog has been declared the Haridwar as the best aspirational district in of which state of India? कौन सा स्टेट होगा? तो ये होगा उत्तराखंड, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Who has won the 28th Abu Dhabi Masters Chess Tournament 2022? ये किसने जीता है? तो ये जीता है अर्जुन एरिगाइसी ने जीता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा? 93 number, who has been awarded with the UNESCO Peace Prize 2022 for her effort to welcome refugees? तो किसने मिला है इसको? तो ये मिला है यूनेस्को पीस प्राइज किसको दिया गया? तो ये होगा एंजेला मार्केल को दिया गया है, ठीक है। कौन है ये? फॉर्मर जर्मन चांसलर है, ठीक है। चलिए 94 नंबर क्वेश्चन क्या होगा? Who has been awarded with the 31st Vyas Samman 2022 for play Mahabali? ये एग्जाम पूछा जाता है किसके लिए मिला है उनको? महाबाली जो प्ले के लिए मिला है, which focuses on Mughal emperor Akbar and poet Tulsidas. ये पूरा क्वेश्चन से क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो किसको मिला है ये? ये मिला है असगर वजाहत को, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन 95 नंबर क्या होगा? Who has been appointed as the new High Commissioner of India to United Kingdom? तो कौन हुआ है? तो ये हुआ है विक्रम दोराईसामी, ठीक है, जो बांग्लादेश के थे पहले। नेक्स्ट क्या होगा? पीएम नरेंद्र मोदी और PM Modi has been inaugurated Homi Bhabha Cancer Hospital and Research Centre at the Mullanpur Mohali of which state और यूनियन टेरिटरी कहाँ पे? ये पंजाब में है, ठीक है, वेरी कॉमन। नेक्स्ट क्या होगा? 97 नंबर क्या होगा? Which country's president Volodymyr Zelensky will be awarded with the Liberty Medal 2022? ठीक है, तो कौन सा जगह का होगा? तो ये होगा यूक्रेन के प्रेसिडेंट, ठीक है। 98 नंबर क्वेश्चन का, India has won how many medals in the World Under 20 Wrestling Championship 2022 जो सोफिया बुल्गारिया में हुआ है, ठीक है। इसमें टॉप कौन किया है? जापान ने टॉप किया है। इंडिया ने कितना मेडल जीता है? 16 मेडल जीता है इंडिया ने, ठीक है, जिसमें एक गोल्ड है, एक, एक गोल्ड है, 4 सिल्वर है एंड क्या होगा 11 ब्रॉन्ज है, okay, total 16। Next question 99 number question क्या होगा? Which IIT institute has been developed an ultrasound assisted fermentation method to produce a safe sugar substitute, जिसका नाम क्या है? जाइलिटॉल, ठीक है। तो कौन सा होगा? तो आईआईटी गुवाहाटी होगा, ठीक है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, 100 number question and the last question of this session. India has been secured which rank in the 15th International Olympiad, Olympiad on Astronomy and the Astrophysics, ठीक है, इन द कुताइसी जॉर्जिया में, ठीक है, कुताइसी जॉर्जिया में क्या है, तो ये क्या होगा, तो ये होगा थर्ड रैंक इंडिया का, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। तो चलिए यहाँ पर जो 100 जो फुल monthly current affairs है अगस्त का ये दे दिए, जो टॉप हो सकता है अगस्त का वही दे दिए, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट में, ज़रूर एग्जाम में इससे कुछ ना कुछ पूछा जाएगा, बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर सेशन को अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, चाहे मैं नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। एंड क्या करना, लाइक करना, एक कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाटा बाय बाय।